पुराण में लिखा है कि अगर हम मंदिर के द्वार पर गर के चोखट के एकदम सामने जबल उतार देते हैं साथ बार दिन भर में से कितनी बार साथ बार विश्णु पुराण कहती है एसा कोई दिन नहीं होता जिस दिन दर्वाजे पर साथ बार लच्मी आकर खड़ी नहीं होती हो कल एक अठा कही थी आपको कि प्रतेख मनुष्य के भाग्य में सुख लिखा है केवल मन्थन करना कविश्य पुरान कहती है साथ बार लच्षमी पर तेक मनुष्य के दरवाजे पर जाकर खड़ी होती है पर द्वार पर चपल पड़ी होने के कानवश वो लोटकर चली जाती है वो ध्यान दीजेगा मारत तोड़ा सापको बुरा लगेगा लग जाएगा पर शिव पुरान है जीवन सवारदे की तो अच्छी बात है जीवन सवारदे तो अच्छी बात है मंदिर के द्वार पर हम जब चपल छोड़ते हैं जिस मंदिर की चोगड़ पर चपल छोड़ी है आप जितनी देर आराधना में लगे रहते हैं उतनी देर तक आग की चपल पर जितने लोग ल करते हैं उसका भी दुख आपके भाग्य में आता चले जाता है त्यान दीजेगा जब पल का भविश्य पुराण में पढ़ियेगा कभी की पादुका का महत्व क्या है पादुका किस और उतारना चाहिए पादुका को कहां रखना चाहिए किस जगह पर जाडू को रखना चा